हेलो श्टुडेंट आज हम लोग क्लास 10 चाप्टर ट्रेंगल एक साथ 6.5 कुशन नंबर 7 देखेंगे चले देखते कुशन नंबर 7 प्रूफ दाट दा सम ऑफ दा स्क्वार ऑफ दा साइड्स ऑफ रोंबस इस इक्वाल तू दा सम ऑफ दा स्क्वार ओफ इट्स डाइगोनल क्या है हम 대해서 कर देखें करते हैं रोंबस का साइड का रोंबस के सैड का स्क्वार का सम रोंबस डाइगोनल के स्क्वार के सम के बराबर है तो पर छो करना चले देखते हैं जो हम लोगों को दिया था question में given हम लोग ने लिख लिए ABCD is a rhombus whose diagonals AC and BD intersect at all आप देखें प्रूब हम लोग क्या करना है हम मैंने पता इसका side क्या हो जाएगा AB square plus BC square plus CD square plus AD square equal to किसके होगा इसके diagonal के square के sum के diagonal का square AC और BD तो इनके square के sum के equal हो गई हम लोगों को prove करना है तब हम लोग कैसे prove करेंगे चलिए देखते हैं यहाँ पर जो square का side होता है वो क्या होता है आपस में equal होता है क्या होता है जो हम लोग का रोम बस होता है उनका जो साइड होता है अपस में एक्वल होता है और क्या होता है और यह जिनका जो डाइगोनल होता है वो बाइसेट करता है 90 डिग्री पे क्या करता है एक लोग को बाइसेट करता है 90 एंगल 90 पे यहाँ पे लोग क्या करेगा बा O A O A किसके बराबर होगा O C के बराबर होगा O B किसके बराबर होगा O D के इक्वल होगा ये बात आप याद रखेगा O A किसके बराबर होगा O C के और O B किसके बराबर होगा O D के इक्वल होगा अब चलिए हम लोग इससे solve करते हैं सबसे पहले आप देखिए हम लोग इसको कैसा सॉल्फ करेंगे इन ट्राइंगल सबसे पहले हम देखते ए ओ भी ए ओ बी देखिए 90 डिग्री हाँ पर बन रहा है है कितना है एंगल 90 है तुसनल 90 के सामने वाला क्या होगा है हाइफटेनास तो ऑ होगा a b का square equal to क्या होगा ओए का square प्लस किसका होगा o b का square by इसका equation 1 नाम दे देते equation 1 कर देते और लिख देते बाई पाइथागोरास theorem पाइथागोरास theorem सिमिलर्ली इसी प्रकार से ठीक है सिमिलर्ली हम लोग यहां कर देते हैं सिमिलर्ली जो हम लोग का होगा किसका b c का square वो किसके पराबर होगा b c का जो square है वो हम लोग का होगा o b का square plus o c का square o c हम लोग को क्या हो जाएगा perpendicular और सुरी o b क्या हो जाएगा perpendicular और o c क्या हो जाएगा base अब यहां पर फिर से देखी इसको नाम देते equation number second अब यहां पर हम लोग देखते है c d का square क्या हो जाएगा इस triangle में triangle c o d में इस triangle में क्या हो जाएगा जो angle के 90 जो angle 90 उसके सामने वाला side क्या है c d तो c d का square फिर क्या हो जाएगा हम लोग का o c का square plus o d का square इसको हम लोग equation 3 नाम देते और triangle triangle a o d में जो हम लोग का a d होगा 90 90 degree जो 90 angle हम लोगा angle 90 के सामने वाला हाइपोटेनस तो क्या हो जाएगा a d का square equal to क्या हो जाएगा अब देखिए हम लोग क्या करेंगे चारों equation को जोड देंगे adding equation adding equation one two three and four we get हम क्या मिलेगा जोड देते हैं a b square प्लस b c square प्लस c d square प्लस a d square अब equal to के इधर वाला काम लोग लिखेंगे o a का square प्लस o b का square प्लस क्या हो जाएगा o b का square प्लस o c का square प्लस o c का square अब यहां पर देखिए अपर हम लोग के देंगे a b का square प्लस b c का square प्लस c d का square प्लस a d का square equal to देखिएंगे o a square कितना हो जाएगा two o a square प्लस यहां पर देखिए o b square plus O-B-Square कितना हो जाएगा? 2OD-Square, फिलस देखिए oc-оль, d-square dåC-square, plus, d, qd-gl, sub-04 कितना हो जाएगा? 2OD-Square, अब चलिए हम लोग देखती है, यहाँ निकाल लोग किया है? 2OD-Square अब यहाँ OC का square plus OD का square, अब यहाँ पर दिहान से देखे, student, यहाँ पर दिहान से देखेगा, 2 लिखेंगे, OA square, अब देखे, OA square और OC square आपस में equal है, तो हम लोग क्या करेंगे, OA square लिखेंगे, OC की place में क्या लिख देगे, O A square, प्लस देखिए, OC किस के बरावर है, OA के, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, OC के place में OA का square लिख देखे,SO B का square प्लस OD, OD किस के बरावर था, OD की क्या लिख सकते, यहाँ पर हम लोग क्यूं हुआ, इसको लिख देते हैs, जो हम लोग का, OA है, O, A है वो किसके बराबर है OC के और में Estate OD है स्वरी OB है वो किसके बराबर है OD के यहां से हम लोग ने लिखे दी आप चले मैं इसको आपके लिए आपी लिख देता हूँ क्या हो जाएगा sommes AB का square प्लस BC का square प्लस CD का square प्लस AD का square और हम लोग एकवर्ट के इधर क्या है बच्चा देखिए इसको हम लोग आड ये हों आजायगा कि आगर लाक Eles qiẹस प्लस वैंस और तो और किस ना में देखी अंप यहाँ पर किया हो जाईगा विश्क्वार प्लस विश्क कितना हो जाए कि कितना हो जाएगा तो जो बी स्क्वार आप चली यहाँ पर देखिया क्या हम लोगा you D teu यहाँ देखिए है आब इस रही है परstud can do to go to smolchi saga करेंगे फॉर ओ एस स्क्वाइर फौस इसको इससे मुल्टिप्लाइन करेंगे फॉर ऊबी स्क्वाइर आप यहां पर दिऊन से देखिए बॉर अब लोग इशको कैसे लिख सकते 4 O A का हम लोग क्या से लिखते है 2 O A का square लिख सकते है प्लस यहाँ पर भी 2 O B का square हम लोग लिख सकते है अब यहाँ पर ध्यान से देखिए क्या हम लोग का यहाँ पर लिख देते A B का square प्लस B C का square प्लस C D का square प्लस A D का square equal to क्या होगा देखिए यहाँ पर दिहान से न देखिए यहाँ पर 2 OA है 2 OA यानि कि OA दो बार है OA और इसको भी हमनों OA कर देंगे तो किस के कितना हो जाएगा यह AC के बराबर हो जाएगा धिहान से देखिए student मैं आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ जो हम लोग का यहाँ पर क्या है AC जो है वो हम लोग किस के बराबर होगा OA प्लस OC के अब OA यहाँ पर देखिए क्या है OC किस के बराबर है OC किस के बराबर है OA के बराबर है तो हम लोग OC के प्लेस में OA लिख सकते अब यहाँ पे AC बराबर क्या जाएगा 2 O A तो हम लोग 2 O A के place में क्या लिख सकते हैं हम लोग AC लिख सकते हैं यहाँ पे AC लिख देंगे प्लस आप देखिए यहाँ पे फिर 2 O V यहाँ पे भी देखिए हम लोग का जो B D है हम लोग का जो B D है एक आगे यहाँ पे BD यहाँ पे देखिए BD BD को हम लोग कैसे लिख सकते OB PLUS OD कैसे लिख सकते OB PLUS OD अब यहाँ पे देखिए OB को OB लिख देंगे OD PLUS OD OD को क्या लिखेंगे हम लोग OB क्यों क्यों हम लोग का OB था किसके परावर था OD के तो हम लोग यहाँ पर ऐसा लिख सकते तो कितना हो जाएगा BD का value कितना आ जाएगा हम लोग का 2 O B 2 O B आ जाएगा 2 O B को क्या लिख सकते BD तो हम लोग यहाँ पर क्या लिख देंगे यहाँ पर square हो जाएगा यहाँ पर क्या लिख सकते हम लोग BD BD का square हो जाएगा और यही चीज़ हम लोग को prove करना था हम लोग यहाँ पे next line में लिख देंगे AB square plus BC square plus CD का square plus AD का square equal to क्या हो जाए हम लोग का AC square plus PD का square यही चीज़ हम लोग को prove करना था hence proved देखिए सारा side आ गया AB का square plus BC का square plus CD का square plus AD का square equal to diagonal के square के sum के बराबर था AC square plus BD square यही चीज़ हम लोग को prove करना था so student वीडियो पसंद था तो like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए और इस चैनल को subscribe कीजिए thank you